ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा। यह राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग इस समय बहुत ही अच्छा चल रहा है। दिसंबर 2022 से लेकर के दिसंबर 2023 तक इनका योग और ज़्यादा चलेगा, जिससे इनके प्रत्येक कार्य सिद्ध होंगे। जब भी ग्रहण का शुभ योग होता है तो कई राशियाँ ऐसी होती हैं जो बहुत ही लकी रहती हैं। अक्सर हमारी कुंडली में कई प्रकार के शुभ योग बनते हैं और कई प्रकार के ऐसे योग भी होते हैं जिनकी वजह से हमें कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। व्यापार में परेशानी आती है, नौकरी नहीं लग पाती, धन नहीं रुक पाता, इंसान कोई कर्ज लेता तो कर्ज बढ़ता चला जाता है, कई प्रकार की परेशानी आती है। वही संतान, कई दंपतियों को आपने देखा होगा कई कई साल बीत जाते हैं, पुत्र सुख नहीं मिल पाता या संतान, कोई भी संतान नहीं हो पाती, ये सब ग्रहण का खेल होता है। कई बार और परेशानी भी होती है, लेकिन ज़्यादातर परेशानी कुंडली के दोषों की होती है। कुंडली में कई ऐसे दोष बन जाते हैं। इसलिए शास्त्रों में कहा गया कि प्रत्येक व्यक्ति को थोड़ा समय भगवान की पूजा के लिए ज़रूर निकालना चाहिए। सबसे पहला आप सोमवार की पूजा शुरू कर दें। प्रत्येक सोमवार को शिव जी का अभिषेक करें। सोमवार के दिन शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएँ। ये आप नियम शुरू कर दें। दूसरा, गुरुवार के दिन भगवान विष्णु का पूजन करें। ये आप अगर नियम बनाते हैं तो हर प्रकार का सुख और वैभव आपको प्राप्त होगा। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा करें, केले के वृक्ष की पूजा करें और साथ ही आप अगर चाहें तो व्रत भी शुरू कर सकते हैं। इससे आपकी सारी परेशानियाँ दूर हो जाएँगी, हर प्रकार की आ रही व्याधाएँ दूर हो जाएँगी। आप एक बार शुरू करके देखिए उपाय, बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। कुंडली में आपके काल सर्प दोष है, पितृ दोष है या चांडाल योग है, मंगलिक दोष है, कोई भी दोष है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है या मातृ पितृ ऋण दोष है, कई ऐसे ऋण दोष होते हैं जिनकी वजह से पुत्रप्राप्ति या धन प्राप्ति नहीं हो पाती, तो आपको पूजाएँ शुरू कर देनी चाहिए। कई बार नजर दोष लग जाती है, कई बार लोगों पर ऐसी हाय हो जाती है, नजर हो जाता है, अच्छी खासी तरक्की करते करते इंसान बर्बाद हो जाता है। तो आपको पीपल वृक्ष के नीचे प्रत्येक शनिवार को अमावस्या को दीपक जला करके सात परिक्रमा अवश्य करनी चाहिए। शनिवार के दिन शनिदेव के सामने तेल का दीपक जलाएँ, तुलसी माता की प्रतिदिन पूजा करें, इससे आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। सबसे पहली जो राशि है मेष राशि। मेष राशि बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। कर्ज से मुक्ति मिलेगी, भूमि जायदाद का काम सिद्ध होगा, वाहन आदि का भी सुख प्राप्त होगा, हर प्रकार के कार्य बनेंगे। दूसरी जो राशि है वह है वृषभ राशि। बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। वृषभ राशि वालों को भी विशेष सफलता मिलेगी और आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे।
तीसरी जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा और यह राशि भाग्यशाली राशियों में से मंगल कार्य संपन्न होंगे, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, हर प्रकार के कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। सिंह राशि के अलावा कन्या राशि, कन्या राशि बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। वृश्चिक राशि, मकर राशि और कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। इन राशियों को ज्यादातर सफलता मिलेगी, लेकिन ध्यान आपको रखना है कि पूजा पाठ आप विशेष रूप से जरूर करें, क्योंकि कहते हैं कि आदमी को जब सफलता मिलती है तो असफलता भी उसके सामने खड़ी रहती है। तो आपको कोई परेशानी ना आए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें और पूजा आप जरूर करें। भगवान की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे और आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होगी।